Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study iq में। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। दोस्तों आज हम लोग beti bachao beti padhao अभियान के बारे में चर्चा करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को भाई दूज की और गोवर्धन पूजा की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। Have a prosperous one. जैसे कि मैंने आपको बताया, आज हमारी चर्चा होने वाली है beti bachao beti padhao अभियान या फिर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। इनफैक्ट हम लोग एक क्रिटिकल एनालिसिस करने वाले हैं इस स्कीम के बारे में। आप जानते हैं कि दो हज़ार पंद्रह में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अभियान या फिर प्रोग्राम शुरू हुआ था जिसका नाम था beti bachao beti padhao. और आज हम लोग बात करेंगे कि पिछले छः से सात सालों में क्या आउटपुट है या फिर किस तरह की इंप्रूवमेंट हुई है because of this particular scheme. In fact ये क्रिटिकल एनालिसिस होने वाली है जहां पे हम लोग समझेंगे कि क्या पॉइंटर्स है, क्या कोई पॉजिटिव न्यूज़ है out of this particular scheme या फिर कोई इश्यूज है इस स्कीम से जुड़े हुए, इसके ऊपर हमारी चर्चा चलने वाली है। इनफैक्ट डिस्कशन हम लोग शुरू करते हैं एक सवाल के साथ। सवाल है ये, Beti Bachao Beti Padhao scheme has brought much needed attention towards the problem of gender discrimination in India. बिल्कुल। However, there are some issues. However, the scheme in its present form is at a risk of failing its central objectives due to poor implementation and monitoring. तो इस चीज पे आपको कमेंट करना है, राइट। तो सबसे पहले तो काफी अच्छी स्कीम है, I am quite sure कि सभी लोगों ने इसके बारे में सुना होगा, अवेयरनेस क्रिएट करना चाहते हैं इस स्कीम्स के, मल्टी सेक्टोरल इंटरवेंशंस लाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इसकी Implementation और इसकी monitoring में कहीं ना कहीं कोई दिक्कत है, उसके ऊपर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। और यहाँ पे हम लोग जानेंगे beti bachao beti padhao स्कीम के बारे में, उसके सेंट्रल ऑब्जेक्टिव्स क्या है, क्या है उसके कोर ऑब्जेक्टिव्स, किस तरह उसकी Implementation होती है, कौन उसकी Implementation कर रहा है, क्या प्लान ऑफ एक्शन है, कौन बेनिफिशियरीज है, और एंड में हम लोग एक क्रिटिकल एनालिसिस करने वाले हैं कि अभी तक किस तरह की इंप्रूवमेंट हुई है और किन चीज़ों के ऊपर हमें फोकस करने की ज़रूरत है। तो ये रहेगा आज का हमारा चर्चा का एजेंडा। तो इस सवाल से जुड़ा हुआ काफ़ी अच्छा कंटेंट है फॉर्डर आपको मिलेगा। To get to know that be with me on Study I Q. चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ध्यान रखना है कि आज आखिरी डेट है। Told you that twenty six October is the last date, तो आपके पास कुछ ही घंटे बचे हुए to enrol for this particular program at a heavily discounted price. तो साढ़े सत्रह हज़ार में आपको जीएस का प्रोग्राम मिलेगा। आपको कोड इस्तेमाल करना है राहुल लाइव, और ऑप्शनल के ऊपर भी डिस्काउंट है। तो आपके पास कुछ ही समय बचा हुआ है। You you already know the features of it. जैसे कि मैंने आपको बताया, this is the most comprehensive and most affordable program for U P S C preparation. यानी कि सत्ताईस साढ़े सत्ताईस हज़ार में आपकी जीएस की प्रिपरेशन भी हो जाएगी, ऑप्शनल की प्रिपरेशन भी हो जाएगी। You have to use the code Rahul live to enrol. So do it before midnight today, right. छब्बीस अक्टूबर आखिरी डेट है, ठीक है। चलिए चर्चा करते हैं beti bachao beti padhao के बारे में। स्कीम की शुरुआत हुई थी दो हज़ार पंद्रह में, राइट, जनवरी ट्वेंटी टू थाउजेंड फिफ्टीन से शुरू हुआ था ये beti bachao beti padhao अभियान। मेनली इसका उद्देश्य था जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को रोकना, और आप जानते हैं कि फीमेल फेटिसाइड की प्रॉब्लम है, sex selective female feticide, right, उसको रोकने का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये स्कीम था, उसको रोकने के लिए प्रोग्राम आया था। अब beti bachao beti padhao मतलब आप जानते हैं save the girl child, educate the girl child. अब स्कीम की लॉन्च किस उद्देश्य से हुई थी? देखिए दो हज़ार ग्यारह का सेंसस आया था, सेंसस का डेटा धीरे धीरे आया था, तो दो हज़ार तेरह चौदह पंद्रह तक धीरे धीरे सेंसस का डेटा आने लगा। तो वहां पे देखा गया कि चाइल्ड सेक्स रेशियो काफी एडवर्स हो चुका है, यानी कि female children in comparison to male children उनका नंबर काफी लो हो रहा था। अगर हम लोग देखें नाइनटीन नाइंटी नाइन में ये नंबर था nine forty five, two thousand one में कम हुआ नाइन ट्वेंटी सेवन पे, तो नाइन ट्वेंटी फाइव से it came down to nine twenty seven दो हज़ार एक में, दो हज़ार ग्यारह में दस साल बाद नाइन हंड्रेड एटीन आया, यानी कि child sex ratio continuously down जा रहा था। ऑल्दो अगर हम लोग ओवरऑल सेक्स रेशियो की बात करें it is slowly and steadily improving, but अभी भी ये नंबर्स काफी कम हैं। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि सेक्स रेशियो क्या होना चाहिए, fifty fifty, right, technically fifty fifty. लेकिन अभी यहाँ पे देखिए child sex ratio is continuously going down. अब इस चीज को improve करने के लिए इस उद्देश्य से beti bachao beti padhao स्कीम या फिर अभियान शुरू हुआ था। इसके कोर ऑब्जेक्टिव्स क्या थे? पहला कोर ऑब्जेक्टिव है चाइल्ड सेक्स रेशियो को improve करना है, इसको ऊपर ले जाना है। इसके अलावा जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन होती है, सेक्स सेलेक्टिव अबॉर्शंस हो गए या फिर जो फीमेल भ्रूण हत्या होती है उसको रोकने के लिए gender based gender biased sorry sex selective elimination, इसको रोका जाए। इसके अलावा अगर गर्ल चाइल्ड पैदा हो रही है तो उसको उसकी सर्वाइवल और उसकी प्रोटेक्शन हो, उसकी एजुकेशन हो, और in general overall gender equality और वुमेन एम्पावरमेंट, ये इसके कोर या फिर सेंट्रल ऑब्जेक्टिव्स है, राइट। अब सवाल ये उठता है इसको कौन इंप्लीमेंट करता है, who implements this particular scheme? इस स्कीम की Implementation का जिम्मा तीन मिनिस्ट्रीज के साथ है। पहला है ministry of W C D, ministry of women and child development, दूसरा है ministry of health and family welfare, तीसरा है M O H R D लिखा हुआ है यहाँ पे मैंने, but you can it has been renamed now, it is ministry of education, ठीक है। तो तीन मिनिस्ट्रीज है यहाँ पे और तीनों के लिए अलग अलग स्कोप दिया है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि चाइल्ड सेक्स रेशियो improve करना है, हेल्थ improve करनी है, सर्वाइवल रेट प्रोटेक्शन देनी है, साथ ही साथ एजुकेशन करानी है। तो तीन मिनिस्ट्रीज यहाँ पे इन्वॉल्व है इन टर्म्स ऑफ Implementation. लेकिन अगर प्रीलिम्स में आपके सवाल आ जाए जहां पे केवल एक मिनिस्ट्री आई है इनमें से, तो I would say it would be ministry of W C D, क्योंकि ओवरऑल जो एडमिनिस्ट्रेशन है, इसकी जो फाइनेंशियल कंट्रोल, बजटरी कंट्रोल और ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेशन है डब्ल्यूसीडी मिनिस्ट्री के पास, women and child development ministry के पास। तो आपको ये ध्यान रखना है, कभी कभार स्टूडेंट्स इस तरह के सवाल आ जाए तो ट्रिकी सवाल आते हैं तो कहते हैं कि सर Implementation तीनों कर रहे हैं, तीनों ऑप्शन थे, मैंने सारे चूज कर दिए, कुछ इस तरह के सवाल को देखिएगा, सवाल की स्पेसिफिसिटी को समझिएगा, क्या पूछा गया है, कौन किसके अंडर ओवरऑल कंट्रोल है, मिनिस्ट्री ऑफ डब्ल्यू सी डी, लेकिन तीन मिनिस्ट्रीज है involve in terms of its implementation, right. अब अल्टीमेटली सही जवाब क्या होगा ये तो यूपीएससी के जब किया आएगा तो आपको पता चलेगा अगले साल, right. So that that would be the understanding, right. तो स्कीम के बारे में पता चला कौन इंप्लीमेंट करता है इसको और इसका प्लान ऑफ Implementation क्या है। देखिए तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं इसकी प्लान ऑफ Implementation. सबसे बड़ा जो कंपोनेंट है वो है एडवोकेसी कैंपेन्स। अब आप जानते हैं कि हमारे देश में एक सन प्रेफरेंस जरूर है कि बेटा चाहिए, राइट, बेटा चाहिए, वंश को आगे बढ़ाना है, कुछ इस तरह की चीज़ें बहुत चलती है हमारे सोसाइटी में। तो इसकी वजह से हम लोगों ने देखा है कि फीमेल फेटिसाइड की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, राइट। फीमेल भ्रूण हत्या के केसेस बहुत सारे देखे होंगे आपने, ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। अब इस चीज़ को बदलना है और इसीलिए प्रमोशन करना है, कैंपेन करना है कि beti bachao beti padhao, इससे इससे फायदे मिलेंगे, बेटी की एजुकेशन करवाओ, ये सारी चीज़ें कैंपेन और एडवोकेसी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है इसका पहला Implementation का। दूसरा है मल्टी सेक्टोरल इंटरवेंशंस लाने। अब आपने देखा कि कहाँ कहाँ या फिर कौन कौन इसको इंप्लीमेंट कर रहा है, जैसे कि मैंने आपको बताया तीन मिनिस्ट्रीज इन्वॉल्व है, यानी कि वुमेन और चाइल्ड डेवलपमेंट में प्रेग्नेंट लेडीज हो गए, लैक्टेटिंग मदर हो गए, नियोनेटल बच्चे हो गए, चिल्ड्रन हो गए, बेनिफिशियरीज, राइट। इसके अलावा आपकी हेल्थ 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 में भी आपको इंटरवेंशन की जरूरत है, एजुकेशन में इंटरवेंशन की जरूरत है, मल्टी सेक्टोरल इंटरवेंशन आने और कहीं ना कहीं आए भी हैं। मैं आपको बताऊंगा कुछ उदाहरण यहाँ पे, जैसे ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं अलग अलग राज्यों में अलग अलग जगह पे किस तरह के इंटरवेंशंस लाए गए हैं। जैसे डिजिटल गुड्डा गुड्डी बोर्ड है, राइट, जहाँ पे आपको नंबर्स पता चलेंगे। My aim my target campaign, लक्ष्य से रूबरू, नूर जीवन की, राइट, नूर जीवन का एक, एक हाइफन होना चाहिए यहाँ पे, बेटिया, राइट, बेटिया नूर जीवन का, बिटिया बिरबा, आओ स्कूल चले, कलेक्टर की क्लास, यहाँ पे आप देख देख सकते हो कलेक्टर की क्लास मतलब फीमेल स्टूडेंट्स को स्पेसिफिकली यूपीएससी सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन, स्टेट पीएससी की प्रिपरेशन, कलेक्टर की क्लास, बाल कैबिनेट, राइट। तो इस तरह की चीजें, मल्टी सेक्टोरल इंटरवेंशंस भी इसका एक भाग है। और तीसरा भाग है फाइनेंशियल इंसेंटिव। अब इससे लिंक्ड स्कीम्स आ चुके हैं जहां पे अगर बेटी पैदा हो तो बेटी बे, उस उसके प्रति कुछ स्कीम, जैसे कि आ, मैं आपको उदाहरण दे सकता हूँ सुकन्या समृद्धि स्कीम की, सुकन्या समृद्धि योजना या फिर सुकन्या समृद्धि स्कीम, जो पोस्ट ऑफिस में जैसी बेटी पैदा हो तो उसी के नाम पे आप अकाउंट ओपन कर सकते हो। सुकन्या समृद्धि योजना में आप मनी कंटिन्यूसली डिपॉजिट कर सकते हो, सालाना डेढ़ लाख रुपए टैक्स फ्री आप यहाँ पे काफ़ी हाई इंटरेस्ट रेट पे यहाँ पे सेव कर सकते हो फॉर गर्ल चाइल्ड, राइट। तो इस तरह की कुछ इंटरवेंशन आती है। सबसे पहले advocacy campaign, multi sectoral interventions और फाइनेंस लिंक्ड स्कीम्स भी, यानी कि अब जैसे डब्ल्यू सी डी स्कीम चलाती है जननी सुरक्षा योजना, अलग अलग राज्यों में है, राइट, महालक्ष्मी योजना, धन लक्ष्मी योजना अलग अलग राज्यों में आ चुकी है, जहां पे लैक्टेटिंग मदर्स को कुछ फंडिंग जाती है।
गर्ल चाइल्ड पैदा होने पे बिलो पॉवर्टी लाइन कुछ ट्रांसफर्स होती है, तो finance linked schemes are also connected है, राइट। Three implementation ideas. अब इसकी बेनिफिशरीज कौन कौन है, देखिए इस पे भी सवाल बन सकते हैं, सिंपल एम सी क्यू वगैरह। बेनिफिशरीज कौन कौन है करके आपको लिस्ट बनाकर पूछा सकता है। जैसे प्राइमरी बेनिफिशरीज तो I am quite sure कि इसको बताने की जरूरत नहीं। Primary beneficiaries are the parents, the mother, lactating mother, children, right, primary beneficiaries. इसके अलावा जैसे पेरेंट्स, अब जैसे I would also be a beneficiary. आपको पता है कि recently recently I became a father of a girl child, तो सुकन्या समृद्धि अकाउंट मैं भी ओपन कर सकता हूँ। तो प्राइमरी बेनिफिशियरीज कौन हो गए? पेरेंट्स हो गए, बच्चे हो गए, मदर्स हो गए, राइट। इसके अलावा सेकेंडरी बेनिफिशियरीज भी, सेकेंडरी बेनिफिशियरीज मतलब इस स्कीम से जो फंडिंग जाती है वो अलग अलग इंस्टीट्यूशनल लेवल पे जाएगी, यानी कि समझ लीजिए स्कूल्स को जा रही है या फिर आपको पंचायत्स को, आशा वर्कर्स को, ए एन एम्स को, तो इंस्टीट्यूशनल लेवल पे भी बेनिफिशियरीज है जो इसको इंप्लीमेंट करेंगे, राइट। और tertiary beneficiaries in the sense अब किस तरह से फंडिंग जाएगी, जैसे कि समझ लीजिए कोई एन जी ओ है which is which is implementing this scheme, जिसको फंडिंग मिली हुई, एन जी ओ हो एन जी ओ हो गया, फिर uh, कोई दूसरे इंस्टीट्यूशंस हो गए जिनके साथ गवर्नमेंट कोलैबोरेट करी, तो they can also be a part of that. तो ये आपको समझना है। And I am not telling you beneficiaries, ultimate beneficiaries तो मैं कहूँगा प्राइमरी है, beneficiaries in terms of the allocation, clear, right. तो अभी तक क्या हुआ है दो हज़ार पंद्रह से अभी तक क्या हुआ है, let's try to understand that. Has there been any change from the Beti Bachao Beti Padhao Abhiyan? देखिए दो हज़ार पंद्रह में शुरू हुई थी और तब से लेकर अभी तक, इनफैक्ट जो भी मैं आपको डेटा बताने वाला हूँ दो हज़ार उन्नीस तक का डेटा मैं बताने वाला हूँ, राइट। लेटेस्ट डेटा जब भी आएगा तो हम लोग जरूर चर्चा करेंगे, इनफैक्ट नीति आयोग के रिपोर्ट्स वगैरह में मिल जाएगा, बट ट्वेंटी नाइनटीन तक एक ट्रेंड जरूर देख लेंगे हम लोग कि क्या हुआ। हमारा इंटेंशन था कि चाइल्ड सेक्स रेशियो और sex ratio at birth rise होना है, और वहां पे कहीं ना कहीं एक इंप्रूवमेंट दिखी है। लेकिन अगर मैं कहूंगा इस पर्टिकुलर स्लाइड के बाद हम लोग जरूर समझेंगे प्राइवेट सेक्टर की असेसमेंट, परफॉर्मेंस असेसमेंट कैसी होती है और गवर्नमेंट सेक्टर की। प्राइवेट सेक्टर में अगर आपको पता है कि आपका सालाना परफॉर्मेंस रिव्यू होगा तो आपको दिया जाएगा met expectation, exceeded expectation, border line case, या फिर या फिर आपने एक्सपेक्टेशन मीट नहीं की है और आपको पी I P में डाल देगा, परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट प्रोग्राम में डाल देगा, कुछ इस तरह की चीज़। तो मैं कहूँगा this is more like a border line expectation achieved from the government side, ठीक है, not even met expectation और एक्सीडेड एक्सपेक्टेशन, बॉर्डर लाइन चीज़ हम लोग कह सकते हैं कि सेक्स रेशियो इंक्रीज जरूर हुआ है। मैंने आपको बताया था नाइन एटीन था, नाइन एटीन से अभी ये बताया जाता है कि it has reached somewhere around nine thirty four from different indices that we have known. National sex ratio index has reached to nine thirty four child sex ratio, right. अब दो हज़ार इक्कीस का जब भी सेंसस आएगा, ट्वेंटी ट्वेंटी वन का सेंसस डिले हो चुका है, तो अभी जब भी नंबर्स आएंगे तो और भी आंकड़े हमें और क्लियर पता चलेंगे। लेकिन एक पॉजिटिव ट्रेंड जरूर आया है, यानी कि पिछले चार पाँच सालों में मैं कहूँगा नाइन एटीन से लेकर nine thirty four approximately sixteen points rise हुआ है। इसके अलावा जो डिस्ट्रिक्ट्स में Implementation हो रही थी, अभी फिलहाल छह सौ चालीस डिस्ट्रिक्ट्स में Implementation हो रही है और हाल ही में सरकार ने बताया कि it would be extended to all the districts, सात सौ से भी ज़्यादा जिलों में भी एक्सटेंड हो चुका है। बट शुरुआती दौर में जब ये स्कीम आई थी तो it was being implemented in approximately one sixty districts. इसको धीरे धीरे एक्सटेंड किया गया था। छह सौ चालीस डिस्ट्रिक्ट्स में से चार सौ बाईस डिस्ट्रिक्ट्स में इंप्रूवमेंट देखी गई है टिल दो हज़ार उन्नीस, यानी कि बाकी राज्यों को और थोड़ा सा फोकस करने की जरूरत है। Gross enrolment ratio specially secondary level पे ये भी improve हुआ है। दो हज़ार चौदह पंद्रह में सतहत्तर परसेंट के आसपास था, it has risen to eighty one percent, right. Separate toilets ये कहा जाता है कि बनाए गए हैं in schools, in institutions. ninety five percent schools apparently have separate toilet for girls, but again the problem is क्या वो काम कर रहे हैं, are they functional, क्या वहाँ पे पानी है, क्या वो क्लीन है, ये दिक्कतें हैं ज़रूर, but nonetheless functional toilets nine ninety five percent school से बनाए गए। इसके अलावा इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज में कहूँगा the government और the administration has exceeded expectation, जहां पे सत्तासी परसेंट था वहां से चौरानवे परसेंट तक इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज हो रही है इन इंडिया। और इसके बारे में हम लोग एन एफ एच एस में भी देख चुके हैं, ये काफी सराहनीय चीज है, institutional deliveries have improved. So this is basically the report card. लेकिन कुछ चीजें हैं जिन्हें हमें देखना पड़ेगा, जिन चीजों के ऊपर हमें हाईलाइट करने की जरूरत है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स क्या है, इश्यूज क्या है, let's try to understand this. One of the issues is very very strange, right. Strange issue क्या है, अंडर यूटिलाइजेशन ऑफ फंड भी है और ओवर यूटिलाइजेशन ऑफ फंड भी है। अब इसको समझते हैं प्रॉब्लम क्या है। सरकारी डेटा हमें बताता है कि दो हज़ार उन्नीस तक छह सौ चौवालीस करोड़ अलोकेट हुआ था beti bachao beti padhao अभियान के लिए, राइट, छह सौ चौवालीस करोड़। अब इसमें से जो पहला कंपोनेंट था एडवोकेसी कैंपेन के लिए एक्स्ट्राऑर्डिनरी फंडिंग गई है तीन सौ चौंसठ करोड़। अब इसको अगर हम लोग देखेंगे सीसैट का प्रॉब्लम आपके लिए बन गया, छह सौ चौवालीस तीन सौ चौंसठ, मैं कहूंगा अप्रोक्सीमेटली छप्पन परसेंट के आसपास, छप्पन percent funding has gone according to the government, fifty-six percent funding towards campaign and advocacy. Of course हमारे देश में जरूरत है, एक बदलाव लाने की जरूरत है, लेकिन छप्पन परसेंट यहाँ पे गई है towards the advertisement, towards the campaigns etcetera. और मुझे बताने की जरूरत नहीं, वहाँ पे बहुत सारे इश्यूज होते हैं जैसे कि कैंपेन, एडवर्टाइजमेंट, उसमें भी बहुत सारी धांधली होती है। Let us not get into that. इसके अलावा जो डिस्ट्रिक्ट्स को फंडिंग गई है that is around one sixty crore, और यहाँ पे एक बहुत बड़ा चंक है अंडर यूटिलाइज और अनयूटिलाइज फंड्स एक सौ चौवालीस करोड़ टिल ट्वेंटी नाइनटीन, यानी कि फंडिंग सबसे पहले तो कम आ रही है, उस फंडिंग में भी बहुत ज्यादा फंडिंग आपकी जा रही है टुवर्ड्स अवेयरनेस कैंपेन्स, इंटरवेंशंस के लिए आपकी फंडिंग कम जा रही है। This is the basic understanding, यानी कि हमें करने की क्या जरूरत है। ऑफकोर्स एडवोकेसी कैंपेन तो चलाने ही चलाने, लेकिन मल्टी सेक्टोरल इंटरवेंशंस लाने की भी जरूरत है, फाइनेंस लिंक्ड स्कीम्स की तरफ भी पैसे जाने की जरूरत है। That is the basic understanding. इसके अलावा अगर हम लोग अलग अलग रिपोर्ट्स को देखें, दो हज़ार सत्रह में कैग की रिपोर्ट आई थी जिन्होंने कई सारे इश्यूज हाईलाइट किए थे विद beti bachao beti padhao अभियान। सबसे पहले एलोकेशन ऑफ फंड जो है, इनएफिशिएंट एलोकेशन ऑफ फंड, यही उन्होंने हाईलाइट किया था कि कैंपेन और एडवर्टाइजमेंट की तरफ बहुत ज़्यादा पैसा जा रहा है। अब वहां पे मैंने आपको बताया इश्यूज उसके भी कनेक्टेड हैं ये। इसके अलावा कि scheme has fell short of social, economic and gender sectors, ये बताया है दी कैग रिपोर्ट। इसके अलावा पिछले साल ही एक पार्लियामेंट्री कमेटी की रिपोर्ट आई थी जिन्होंने ये हाईलाइट किया, अगेन फिर से इनएफिशिएंट एलोकेशन दो हज़ार सोलह से दो हज़ार उन्नीस तक according to that particular report seventy eight percent funding, seventy nine मैं कह सकता हूं कि सेवेंटी नाइन परसेंट आपका पैसा जा रहा है केवल ऑन पी आर, केवल कैंपेन के ऊपर, एड्स के ऊपर। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि गलत चीज नहीं है कैंपेन करना, ट्राई टू अंडरस्टैंड that, लेकिन the share और the allocation towards that is quite skewed, बहुत ज्यादा पैसा वहां पे लग जा रहा है, ठीक है। इसके अलावा एक और रिपोर्ट है एन सी ए आर की, National Council for Applied Economic Research, इन्होंने इवैल्यूएशन किया था beti bachao beti padhao स्कीम का, जिसमें इन्होंने कुछ चीजें हाईलाइट की है। At multiple levels there are issues, जैसे कि हाउस होल्ड लेवल पे अवेयरनेस अभी तक रूरल लेवल पे हाउस होल्ड लेवल पे पहुंचने की जरूरत है। इसके अलावा एक बदलाव आना है, बिहेवियर चेंज लाने की जरूरत है, ये हाईलाइट किया था। जो मैंने आपको बताया सन प्रेफरेंस, बेटा चाहिए, इस तरह का जो प्रेफरेंस है उसके लिए बिहेवियर बदलना चाहिए और बिहेवियरल चेंज के ऊपर फोकस करना चाहिए सरकार को। इसके अलावा इंस्टीट्यूशन लेवल पे कई सारी चीजें हाईलाइट की थी कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की कैपेसिटी बढ़ाने की जरूरत है, स्कूल्स में इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, जहां पे इन्होंने बताया कि टॉयलेट्स बने हुए हैं, कई सारे टॉयलेट्स क्लीन नहीं है, फंक्शनल नहीं है। टॉयलेट्स तो बन चुके हैं, टॉयलेट्स का पैसा जा चुका है, सेपरेट गर्ल्स टॉयलेट मैं बात कर रहा हूँ, और वो फंक्शनल नहीं है, वो क्लीन नहीं है, ये सारे इशूज है। इसके अलावा फीमेल टीचर्स कम है, महिलाओं में या फिर फीमेल स्टूडेंट्स में drop out rate is very very high. अभी भी there is lack of safe commuting to school, especially for girl children, they have to walk kilometers together to go to school. इसके अलावा एक्स्ट्रा पैसा या फिर एक्स्ट्रा कॉस्ट लगता है, specially at the rural areas. Uniform और बुक कॉस्ट को काफी हाईलाइट किया था इन्होंने, राइट। सो ये सारे इंस्टीट्यूशनल इश्यूज है। इसके अलावा इन्होंने हाईलाइट किया था issue with the P C P N D T Act also, right, approximately around seventy five percent effective, right, यानी कि पच्चीस प्रतिशत केसेस में अभी भी P C P N D T active नहीं है। अब ये P C P N D T क्या है? Pre conception pre natal diagnostic techniques act nineteen ninety four में एक्ट आया था, जहां पे अगर आप बेबी का जेंडर जानना चाहते हो, जैसे कि अल्ट्रासाउंड स्कैनिंग वगैरह टेक्निक करते हैं जिससे कि आपको स्कैनिंग करने के बाद बच्चा मेल है या फीमेल है ये बताया जाता है, अगर फीमेल है तो अबॉर्शन कराया जाता है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स ना हो इसलिए P C P N D T act आया था, जहां पे जो भी डॉक्टर अगर प्रीनेटल पैदा होने से पहले अगर जेंडर बता रहे हैं, राइट, तो उनका लाइसेंस वगैरह रद्द किया जा सकता है, उनके खिलाफ एक्शन ली जा सकती है, तो पेनाल्टीज वगैरह बनी हुई है, लेकिन उसके बावजूद अभी तक स्ट्रिंजेंट Implementation नहीं हो रही है, that has been highlighted. So these are the basic issues जहां पे अभी भी इंप्रूवमेंट की जरूरत है।
सो ओवरऑल काफ़ी अच्छा प्रोग्राम है beti bachao beti padhao अभियान, जिससे एक बदलाव जरूर है, लेकिन आपने देखा कि यहाँ पे कहीं ना कहीं things have to change, specially inefficient allocation की। तो क्या करना चाहिए? सबसे पहले आपको इफेक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ फंड करना चाहिए, यानी कि अगर आपको पैसा पहुंचा है उस पैसे को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करना है। स्क्यूड या फिर इनएफिशिएंट फंडिंग, इनएफिशिएंट एलोकेशन हो रही है अभी फिलहाल, that has to be rectified. इसके अलावा monitoring मैकेनिज्म बनाने की जरूरत है, जो पैसा जा रहा है वो पैसा कहाँ जा रहा है, अगर एड कैंपेन में भी जा रहा है, एड्स आ रहे हैं कि नहीं। आपने देखा होगा कई बार पी आई बी से जुड़े हुए स्कैंडल, पी आई बी से जुड़ी हुई जुड़ी हुई चीज़ें, हायर रेट्स पे एड्स एटसेट्रा, ये सारी चीज़ें बहुत होती हैं। इसके अलावा डिजिटल एजुकेशन मेजर्स लाने की ज़रूरत है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन में ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हुई, तो डिजिटल एजुकेशन मेजर्स लाने की ज़रूरत है for improving the literacy among girl children. इसके अलावा नंबर ऑफ फीमेल टीचर्स को बढ़ाने की बात की गई है इंस्टीट्यूशनल लेवल पे, स्कूल्स में number of female teachers have to be increase. Female participation specially in community led initiatives, इसको इंक्रीज करने की जरूरत है। साथ ही साथ कम्युनिटी आउटरीच एक्टिविटीज की जरूरत है, ASHA workers, A N Ms, community level पे घर घर जाकर और भी ज़्यादा प्रमोट करने की ज़रूरत है। इसके अलावा क्लीन एंड फंक्शनल टॉयलेट्स की ज़रूरत है। हम लोगों ने देखा कि पचानवे परसेंट बताती है सरकार कि टॉयलेट्स बन चुके हैं, लेकिन हम क्वाइट श्योर कि अगर आप जाओगे उस टॉयलेट की situation would be abysmal, right. So clean और फंक्शनल टॉयलेट्स की ज़रूरत है फॉर the girl children. इसके अलावा इनोवेटिव सप्लीमेंट्री प्रोग्राम्स की जरूरत है, और भी ज़्यादा अच्छे आइडिया, जैसे कि मैंने आपको बताया डिजिटल गुड्डा गुड्डी प्रोग्राम, इस तरह की और भी मल्टी सेक्टरल इंटरवेंशंस की जरूरत है। और finally P C P N D T act को P C P N D T act को बहुत ही स्ट्रांगली इंप्लीमेंट करने की जरूरत है। अगर कोई डॉक्टर इसको वायलेट कर रहा है, अगर कोई पेशेंट इस चीज़ को वायलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, हैवी और हेफ्टी फाइन्स इंपोज करने की जरूरत है। इसको बहुत ही स्ट्रिंजेंटली इंप्लीमेंट करने की जरूरत है, तभी जाकर रियल बदलाव हो सकता है। तभी जाकर, जैसे कि मैंने आपको बताया, प्राइवेट सेक्टर में जैसे असेसमेंट होती है कि मेट एक्सपेक्टेशन, एक्सीडेड एक्सपेक्टेशन अगर हमें अचीव करना है beti bachao beti padhao अभियान का, then these changes are extremely necessary. Let us hope कि ये चीज़ें आ जाए, और I hope कि आपको जो सव, जिस सवाल के साथ हम लोगों ने चर्चा शुरू की थी उसके प्रति काफ़ी अच्छा फॉर्डर मिला है to write the answers, right. मैं हमेशा यही बताता हूँ कि ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ते क्यों, why why we do this critical analysis? क्या आपने कभी सोचा है कि in your in your preparation you do have questions like critically analyse, examine कीजिए, इस तरह की चीज़ें क्यों आती है? क्योंकि जब आप ब्यूरोक्रेट बनोगे, जब आप उस पायदान पे पहुंचोगे, तो आपको इन चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि these are the issues that are going on. समझ लीजिए आप जिस जिले में आप जहां पे पोस्टेड हो, you are the D M, तो वहां पे आपने देखा कि child sex ratio is quite abysmal, national average है नौ सौ अठारह, आपके यहाँ पे आठ सौ अस्सी, तो आप क्या करोगे? आपको इन चीजों पे फोकस करना है। आपके डिस्ट्रिक्ट में स्पेसिफिकली अगर कोई चीज है, कोई प्रॉब्लम है, उसको रिजॉल्व करना है, उसके प्रति आपको मल्टी सेक्टोरल इंटरवेंशंस लाने, यही उद्देश्य है हमारी प्रिपरेशन का भी। Do understand that, right. Let us hope that these things change very very soon. तो अगली बार जब हम लोग असेसमेंट करेंगे beti bachao beti padhao की, मैं कहूँगा दो हज़ार इक्कीस का जो सेंसस है उसका डेटा आने के बाद let us hope things improve for sure, right. With that note let us end this discussion. और आपको पता है कि if you want to follow me from like this discussion, अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो, you can follow on this particular I D at the rate Rahul Sai two two two. And do not forget, आज ट्वेंटी सिक्स्थ अक्टूबर आखिरी डेट है, रात में बारह बजे तक, छब्बीस अक्टूबर तक आपके पास ऑफर है, डिस्काउंटेड प्राइस पे आप you can go for the courses, right. Do not forget that. Thank you for watching this. जय हिंद।
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।